हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे स्पॉटिंग एरर के कुछ नए पैटर्न के क्वेश्चंस IBPS PO और clerk एग्जाम के लिए। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, इस समय ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, स्पॉटिंग एरर के नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं और ये सभी बैंकिंग एग्जाम्स में, पीओ में और clerk एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस इस समय पूछे जा रहे हैं, प्री और मेंस एग्जाम दोनों में। तो इन क्वेश्चंस को किस तरीके से करना है, देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है और इस क्वेश्चन में तीन पार्ट है। ये क्वेश्चन तीन पार्ट में डिवाइडेड है यहाँ तक, ठीक है। यहाँ से शुरू है, रोड से ये शुरू है और ये क्वेश्चन यहाँ तक है, डिजाइन तक। तीन पार्ट में ये क्वेश्चन डिवाइड है। अब इसमें आपको करना क्या है, जिस पार्ट में एरर है उस पार्ट को आपको फाइंड आउट करना है, जिस पार्ट में एरर है उसको फाइंड आउट आपको करना है। तीनों में से, तीनों में से एक पार्ट में भी एरर हो सकती है, दो पार्ट में से भी हो सकती है, तीनों में भी हो सकती है। और इस क्वेश्चन को और फर्दर ट्विस्ट किया जा सकता है कि इसमें, इसमें ऐसे भी दे सकते हैं none of the above, all are correct, इस तरह के ऑप्शंस भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहां से हम पढ़ते हैं, यहां से इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Road safety borrowed a concept, देखिए बोरोड मतलब पास्ट टेंस में ये बात हो रही है, कॉन्सेप्ट से पहले ए लगा हुआ है जो कि सही है। फ्रॉम, बोरोड फ्रॉम, तो बोरोड के साथ ये फ्रॉम जो वर्ड लगा है ये सही है। हम किसी चीज को किसी जगह से हम बोरो करते हैं, ठीक है। इस तरीके से एक एक वर्ड को आपको चेक करते हुए जाना है और पार्ट बाई पार्ट जाना है। इस तरह के जो सेंटेंसेस रहते हैं इनमें आपको पार्ट बाई पार्ट एक एक पार्ट को एग्जामिन करते हुए आगे जाना है आपको, ठीक है। From nuclear plants which are designed, ये देखिए यहां तक ये सेंटेंस सही है, which are designed in the assumption. देखिए कोई भी चीज को जब हम डिजाइन करते हैं तो उसको किसी कॉन्सेप्ट पर डिजाइन करते हैं, उसको it is designed on a particular assumption, ठीक है। It is designed on a particular assumption, कोई चीज किसी चीज के ऊपर आधारित है, तो यहां पर आपको इन के स्थान पर ऑन बोलना पड़ेगा, यानी सेकंड पार्ट जो है इसमें आपका गलत हो गया। Risk can be minimised, can be क्या है, can be आपका पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, तो इसलिए इसके साथ हम थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। Can be minimised only by, by एक प्रपोजिशन है, इसलिए इसके बाद हम आईएनजी फॉर्म का प्रयोग करेंगे, तो ये सही है। Incorporating, by incorporating that into safety design, तो इसमें से, इस सेंटेंस में केवल सेकंड पार्ट आपका गलत है, ठीक है, बाकी सारा पार्ट इसमें सही है। तो इसमें आंसर क्या होगा, इसमें आंसर होगा क्योंकि सेकंड पार्ट जो है वो सेकंड में भी, सेकंड में दिया है, लेकिन इसमें ये जो ऑप्शन नीचे दिए हैं इनको भी थोड़ा सा ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे एग्जाम में आपको मिल सकता है कि सेकंड पार्ट को फिफ्थ में दिया है और फर्स्ट पार्ट को फर्स्ट में, फर्स्ट पार्ट को सेकंड में दिया है, तो इस तरीके से इनसे भी आपको थोड़ा सा घबराने की जरूरत नहीं है।
ये एग्जामिनर देखता है कि आप जो एडवर्स सिचुएशंस हैं, जो अनफेवरेबल सिचुएशंस हैं, उनको आप किस तरीके से हैंडल करते हैं, जो अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन है उसको आप किस तरीके से हैंडल करते हैं। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि मेंस एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो पूरे तरीके से अनप्रिडिक्टेबल होते हैं। तो उसमें एग्जामिनर का पर्पज ये रहता है कि यदि आपके सामने कोई ऐसी सिचुएशन आए जिसको आपने पहले कभी फेस नहीं किया है तो उस सिचुएशन को आप किस तरीके से फेस करेंगे, ठीक है। और english सेक्शन में मैं आपको बता देता हूं कि आपको, आपको ग्रामर का ज़्यादा रोल नहीं है, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, आपको ग्रामर को रटना नहीं है। आपको ये नहीं सीखना है कि नाउन कितने प्रकार के होते हैं, प्रोनाउन कितने प्रकार के होते हैं, एडजेक्टिव की डिग्रीज क्या होती हैं। आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, ठीक है। english को समझने की, english को समझने का एक सेंस आपके अंदर होना चाहिए और बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर होने चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि सारे सेंटेंस आपको समझ में आए, सारे वर्ड्स आपको समझ में आए, ग्रामर के सारे रूल्स आपको क्लियर हो, ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग english लैंग्वेज की आपको होनी चाहिए और बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो आती है वो आती है रीडिंग से, ठीक है। और रीडिंग ये जरूरी नहीं है कि आप हिंदू पढ़ें, आप इंडियन एक्सप्रेस भी पढ़ सकते हैं, आप नॉवेल भी पढ़ सकते हैं, आप मैगजीन भी पढ़ सकते हैं। केवल रीडिंग स्किल्स और रीडिंग हैबिट्स आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो जैसे कि मैंने यहां पर आपको बताया कि डिजाइंड इन द एजम्पशन नहीं होगा। ये डिजाइंड इन द एजम्पशन मैंने कैसे पता लगाया कि डिजाइंड इन द एजम्पशन नहीं होगा और डिजाइन ऑन द एजम्पशन होगा? <clears throat> ये सारा सेंस जो आता है ये आता है रीडिंग से। आपको वर्ड कॉम्बिनेशन पता पड़ते हैं कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड नॉर्मली जाता है, ठीक है। तो इसलिए रीडिंग आपको करना जरूरी है। डेली बेसिस पर एक घंटा रीडिंग करना बेहद जरूरी है यदि आप किसी भी बैंकिंग एग्जाम को निकालना चाहते हैं तो। तो यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा। इसमें सेकंड वाला जो आंसर है, सेकंड वाला जो पार्ट है इन, उसके स्थान पर इसमें ऑन आएगा, क्योंकि हम बोलते हैं on the basis of, on the assumption, इस तरीके से हम बोलते हैं, ठीक है। तो सेकंड पार्ट इसमें गलत है, सेकंड इसका सही आंसर होगा। बाकी सारे पार्ट्स में कहीं भी कोई भी गलती इसमें नहीं है। अब देखिए इसको हम देखते हैं the health of a banking system. The health की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, और यहां पर बैंकिंग सिस्टम काउंटेबल है तो उससे पहले ए लगा है तो ये सही है। अब चूंकि यहां पर रियल सब्जेक्ट क्या है, रियल सब्जेक्ट है health, health of a banking system, ठीक है। हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं बैंकिंग सिस्टम की हेल्थ। तो हेल्थ कैसा है, सिंगुलर। सिंगुलर के साथ हम वर्ब कैसी लगाते हैं, सिंगुलर। सिंगुलर यहां पर लगी हुई है, ठीक है। इसका मतलब यहां तक ये सेंटेंस सही है। डिपेंड्स एक वर्ब है और वर्ब के बाद हमने क्या लगाया है, एडवर्ब। एडवर्ब क्वालिफाई करता है वर्ब को, तो इसका मतलब ये जो कॉम्बिनेशन है ये सही है। The health of a banking system depends crucially on the, on भी सही है क्योंकि डिपेंड्स के बाद हम ऑन लगाते हैं और ये चीज डिपेंड करती है किस पर, इंसेंटिव्स पर, बैंकर्स। बैंकर्स हेड, अब देखिए यहां पर एक वर्ड आया है हेड, ये पूरा सेंटेंस डिपेंड्स मैंने यहां पर देखा और डिपेंड्स के, डिपेंड्स के आधार पर मैंने पता लगाया कि ये सेंटेंस प्रेजेंट सिंपल टेंस में है, क्योंकि डिपेंड्स का मतलब है कि मैं प्रेजेंट सिंपल टेंस में इसको यूज कर रहा हूं। तो यहां पर यदि ये प्रेजेंट सिंपल टेंस है तो यहां पर भी तो मैं प्रेजेंट सिंपल टेंस ही यूज करूंगा, हैड तो पास्ट टेंस होता है, तो इसलिए ये पार्ट इसमें गलत हो गया। ठीक है, तो सेकंड पार्ट इसमें गलत है। Incentive bankers have in, in being mindful, in एक प्रपोजिशन है जिसके बाद आईएनजी फॉर्म लगा हुआ है, माइंडफुल एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव के बाद इसमें ऑफ लगा है, प्रपोजिशन होता है, प्रपोजिशन के बाद हम नाउन लगाते हैं तो नाउन लगा हुआ है। ठीक है, रिस्क एंड ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट के बाद हम अबाउट लगाते हैं तो ये सही लगा हुआ है। Transparent about what? Transparent about the true state of affairs. True state of affairs का मतलब होता है जो कंडीशन चल रही है, जो किसी, किसी जगह जो कंडीशन चल रही है उसको हम बोलते हैं ट्रू स्टेट ऑफ अफेयर्स। ठीक है, तो बाकी सारा सेंटेंस मैंने आपको पूरे तरीके से एनालाइज करके बताया है और इसमें केवल यहीं पर इसमें गलती है, तो इसमें केवल सेकंड पार्ट में आपकी गलती है। ठीक है, देखिए यहां पर ये सजेस्ट कर रहा है, एग्जामिनर सजेस्ट कर रहा है कि क्या हम यहां पर हैड के स्थान पर हैव लगा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप हैव के स्थान पर हैड लगा सकते हैं और आपको लगाना चाहिए, वही सेंटेंस सही माना जाएगा। तो इसमें सेकंड आपका सही है और आपका आंसर क्या होगा, सेकंड, क्योंकि सेकंड सही है तो इसलिए सेकंड आपका आंसर इसमें होगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ये पूरे तरीके से लेटेस्ट और नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं और इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड हम देखते हैं, in which is being seen as sign of reluctance to cooper-, to cop-, in cooperating with the extradition of fugitive diamantaire Nirav Modi. Nirav Modi का केस आपने सुना होगा, अ, पंजाब नेशनल बैंक से इन्होंने लोन लिया हुआ है और ये फ्यूजिटिव है, मतलब, अ, भाग गए हैं, अ, बिना लोन दिए, बिना लोन चुकाए भाग गए हैं, तो इसको हम बोलते हैं फ्यूजिटिव। देखिए यहाँ पर मैं आपको चाहूँ तो सारे वर्ड मीनिंग आपको बता सकता हूँ, अब डिटेल में पूरा क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर मेरा पर्पस क्या है, यहाँ पर मेरा पर्पस ये है कि किस तरीके से how to find out the correct answer in just 4 second in any banking exam. This is my whole purpose. ठीक है, अब जैसे हालांकि ये सारे वर्ड्स मैं अपनी, अपनी ई बुक्स में ऑलरेडी बता चुका हूँ, मेरी ई बुक से आप ये सारे वर्ड सीख सकते हैं। जैसे एक्सट्रेडिशन का मतलब बाहर निकालना होता है, फ्यूजिटिव का मतलब जो भागा हुआ है, ये, ये सारे वर्ड, टेस्टिमनीज का मतलब, अ, आपके जो, अ, आपके जो, आपके जो वो होते हैं, क्या बोलते हैं जिनको रिपोर्ट, रिपोर्ट कार्ड होते हैं आपके, उनको हम बोलते हैं टेस्टिमनीज। एविडेंस का मतलब सबूत होता है, इन्वेस्टिगेशन का मतलब जांच पड़ताल होता है, कंटेन का मतलब रखना होता है, अथॉरिटीज का मतलब, अ, ऑफिशियल अथॉरिटी जो होती है। ठीक है, तो सारे वर्ड्स के मीनिंग मैं आपको बता सकता हूं, लेकिन यहाँ पर हमारा पर्पस क्या है, हमारा पर्पस है कि किसी सेंटेंस को आप किस तरीके से जल्दी से जल्दी कर सकते हैं। अब देखिए ये सेंटेंस थोड़ा सा ट्रिकी है, देखिए यहाँ पर आपको विच का और व्हाट का यूज पता होना चाहिए। व्हाट हम यूज करते हैं जनरल सेंस में, विच हम यूज करते हैं स्पेसिफिक सेंस में। व्हाट हम यूज करते हैं जनरल सेंस में, विच हम यूज करते हैं स्पेसिफिक सेंस में, ठीक है। ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसको आपको समझना है। जैसे यदि मैं आपसे बोलूं कि व्हाट डू यू लाइक, तो इसका मतलब कि आपको क्या पसंद है, उस पसंद में कुछ भी आ सकता है। उस पसंद में किताबें आ सकती हैं, खाना आ सकता है, कपड़े आ सकते हैं, कुछ भी आ सकता है। I am, I am asking this question in the general sense, ठीक है। लेकिन यदि मैं आपसे पूछूँ कि which book do you like, तो इसका मतलब हुआ कि I am specific, I am being specific about a particular book. मैं एक बुक को, मैं एक बुक के बारे में पूछ रहा हूँ कि which book do you like, ठीक है। तो विच का प्रयोग करते हैं हम स्पेसिफिक सेंस में और व्हाट का यूज करते हैं हम जनरल सेंस में। ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, आई होप आपको ये, अ, समझ में आया होगा ये कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर देखिए हम क्या बोल रहे हैं, in which is being seen as sign of reluctance. Sign of reluctance, reluctance का मतलब होता है अनविलिंगनेस, अनिच्छा, किसी काम को करने की अनिच्छा, उसको हम बोलते हैं रिलक्टेंस, ठीक है। तो साइन, सीन एक वर्ड आया है यहाँ पर, तो साइन ऑफ रिलक्टेंस को देखा जा रहा है, मतलब यहाँ पर विच जो है वो जनरल सेंस में, जनरल सेंस वाला एक वर्ड चाहिए यहाँ पर आपको। तो जनरल सेंस वाले वर्ड के लिए यहाँ पर व्हाट का आपको प्रयोग करना पड़ेगा। In what is being seen, ठीक है, what is being seen as sign of reluctance in cooperating with the extradition of fugitive uh, diamantaire Nirav Modi, British authorities have informed Indian agencies that its letter or request, which usually, usually के साथ, यूजुअली के साथ हम प्रेजेंट सिंपल टेंस का प्रयोग यूजुअली करते हैं। तो ये कंटेंट यहाँ पर नहीं होगा, ये कंटेंट भी गलत है, ठीक है। Uh, detail, uh, details of investigation, evidence and witness testimony might be shared with Nirav Modi. Might be के, uh, might be के साथ शेयर्ड लगा हुआ है, पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, तो ये सही है। तो इसमें आपका केवल एक तो यहाँ गलती है, तो ये कौन सा पार्ट हुआ आपका, ये हुआ आपका फर्स्ट पार्ट। देखिए यहाँ पर भी what suggest किया गया है, यानी ये आपका सही है, मतलब ये आंसर, ये रिप्लेसमेंट चाहिए, इसकी जगह ये चीज होनी चाहिए, तो आपका एक तो आंसर ये बन गया। और दूसरा बना, देखिए यहाँ पे कंटेन सजेस्ट कर रहा है कि कंटेन्स लिखा हुआ है, तो एक ये भी इसमें आंसर है। Evidence and witness testimonies may be shared with Nirav Modi, तो ये तो ऑलरेडी सही है। मतलब आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट और सेकंड में गलती है, तो आपका आंसर क्या होगा, फोर्थ, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड जो दिए हैं वो फोर्थ में दिए हैं, तो इसलिए आपका आंसर होगा फोर्थ। अब हम देखते हैं question number fourth, if Bagh is the site of high octane military performance bristling with, एग्रेशन, देखिए अब यहां पर फिर से मैं एक ट्रिक बता रहा हूं आपको। देखिए आपको शायद कुछ स्टूडेंट को ऐसा लगता होगा कि सर जो हैं वो पूरे सेंटेंस को नहीं पढ़ते हैं, पूरे सेंटेंस का क्या अर्थ निकल रहा है ये नहीं बताते हैं, पूरे सेंटेंस को किस कॉन्टेक्स्ट में यूज किया गया ये नहीं बताते हैं। मैं ऐसा इसलिए नहीं बताता हूं कि ये चीज़ें रियलिटी में ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अगर मैं इस तरह से वीडियो बनाऊं कि एक एक वर्ड का आपको मीनिंग बताऊं, पूरे सेंटेंस का मीनिंग बताऊं, तो ये जो वीडियो क्लास बनेगी ये दो घंटे की मिनिमम बनेगी, ठीक है। तो आपको, आपकी भी अप्रोच यही होनी चाहिए बैंकिंग एग्जाम्स में कि आपको एग्जाम निकालना है, आपको, आपको कोई विलियम शेक्सपियर या इस तरह से मिल्टन आपको नहीं बनना है, क्योंकि नॉलेज तो आप बाद में भी ले सकते हैं। अभी फॉर द टाइमिंग आपका पर्पस होना चाहिए कि किसी भी तरीके से एग्जाम को निकाला जाए और गवर्नमेंट जॉब हासिल की जाए और अपने माता-पिता और अपने समाज का नाम रोशन किया जाए। आपका, आपका पर्पस ये होना चाहिए अभी फॉर द टाइम भी। लेकिन आगे जब आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप नॉलेज अपनी अपडेट करते रहिए, नॉलेज लीजिए, ठीक है। लेकिन, अ, फॉर द टाइम बीइंग आपका पर्पस ये होना चाहिए किसी तरीके से एग्जाम को निकाला जाए। अब यहां पर देखिए बहुत ही टेक्निकल टाइप के कुछ वर्ड्स हैं, high octane, military, performance, bristling. अब स्टूडेंट क्या करेगा, स्टूडेंट इन वर्ड्स को देख के डर जाएगा, नर्वस हो जाएगा, अरे इस, इस सेंटेंस को कैसे करें, ये सेंटेंस तो बहुत कठिन लग रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है, यदि आप ट्रिक अप्लाई करते हैं तो किसी भी, किसी भी प्रॉब्लम को, किसी भी सिचुएशन को आप हैंडल कर सकते हैं। देखिए यहां पर क्या लिखा है, मार्चिंग स्टेप्स और पैट्रियोटिक म्यूजिक, ये क्या है? अगर पार्ट ऑफ स्पीच देखी जाए इनकी तो ये क्या है? म्यूजिक क्या है, स्टेप क्या है, ये नाउन है, स्टेप्स नाउन है, म्यूजिक क्या है, नाउन है। तो नाउन को मॉडिफाई कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच करता है? नाउन को मॉडिफाई करता है एडजेक्टिव। तो एग्रेशन क्या है? एग्रेशन तो एक नाउन है, ठीक है। और एग्रेशन किससे पहले लगा है? मार्चिंग स्टेप से पहले लगा है, पैट्रियोटिक म्यूजिक से पहले लगा है। तो नाउन से पहले हम नाउन नहीं लगाएंगे, नाउन से पहले हम नाउन नहीं लगाएंगे, नाउन से पहले हम एडजेक्टिव लगाएंगे। तो इस एडजेक्टिव को, इस नाउन को हम एडजेक्टिव में कैसे चेंज करेंगे? एग्रेशन का एडजेक्टिव फॉर्म क्या होता है? एग्रेशन का एडजेक्टिव फॉर्म जो होता है वो होता है एग्रेसिव। तो यहां पर जो वर्ड आएगा वो आएगा एग्रेसिव। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। If Waag is the site of high octane military performance bristling with aggressive steps, वो स्टेप्स जो हैं वो कैसे हैं? वो एग्रेसिव हैं, वो एग्रेशन नहीं है। स्टेप्स जो हैं वो कैसे हैं? एग्रेसिव हैं। <coughs> Will offer selfie freaks memorial images on a very edge of the country. Country से पहले जब दा दिया है यहां पर, तो एज जो है ये कंट्री का पार्ट है। जब कंट्री पर्टिकुलर है तो ये एज भी तो पर्टिकुलर होगा, तो इसलिए यहां पर ए से पहले हम दा लगाएंगे। यानी इसमें आपका कौन सा पार्ट गलत है? सेकंड और थर्ड पार्ट इसमें गलत हैं, ठीक है। सेकंड देखिए यहां पर भी एग्रेसिव लगा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है, थर्ड में भी लिखा हुआ है, ऑन दा लिखा हुआ है। तो सेकंड और थर्ड पार्ट इसमें गलत है, तो आपका आंसर क्या होगा? यहां पर सेकंड और थर्ड दिया होगा वो आपका आंसर होगा, आपका आंसर होगा फाइव।
ठीक है, इस तरीके से आप क्वेश्चंस को करिए और मुझे पूरा विश्वास है कि आप टेस्ट सीरीज में और रियल एग्जाम में बहुत ही अच्छा आप स्कोर करेंगे और पूरी एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चंस को आप कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं, इसको भी मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूंगा। Granted forest dwellers legal rights to their traditional lands helps fight deforestation. देखिए ये क्वेश्चन जो मुझे लग रहा है, ऐसा देखने में इस क्वेश्चन को लगता है कि ये क्वेश्चन किसी न्यूज़पेपर में से लिया गया है, ठीक है, क्योंकि इसी तरीके के सेंटेंस द हिंदू और, अ, इंडियन एक्सप्रेस इस तरह के न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये सेंटेंस पूरी तरीके से ऐसा लग रहा है कि न्यूज़पेपर में से इसको लिया गया है, तो इसलिए न्यूज़पेपर रीडिंग आपके लिए बहुत जरूरी है डेली बेसिस पर। फॉरेस्ट ड्वेलर्स कौन होते हैं? फॉरेस्ट ड्वेलर्स होते हैं जंगल में रहने वाले लोग, फॉरेस्ट ड्वेलर्स, ठीक है। ड्वेल का मतलब होता है कहीं पर रहना, तो ड्वेलर्स मतलब रहने वाले लोग। कहां पर रहने वाले लोग? फॉरेस्ट में रहने वाले लोग, forest dwellers. Grant forest dwellers, grant का मतलब किसी चीज को देना, किसी चीज किसी व्यक्ति को देना। तो यदि हम ग्रांट करते हैं फॉरेस्ट ड्वेलर्स को, क्या ग्रांट करते हैं? लीगल राइट्स, कानूनी अधिकार। किस चीज के कानूनी अधिकार? टू देयर ट्रेडिशनल लैंड्स, उनकी जो, उनकी जो भूमि है, उनकी जो लैंड्स है, उन पर रहने का उनको हम अधिकार दे देते हैं। उनसे वो लैंड यदि हम छीनते नहीं हैं, उनको लीगल राइट दे देते हैं उस लैंड का, ठीक है आपकी जमीन है, आप यहां पर रहिए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस चीज से अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या लिखा है? हेल्प्स। तो हेल्प्स क्या है? एक वर्ब है, ठीक है। तो ये वर्ब है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये जो पार्ट है, सॉरी ये जो पार्ट है ये पूरा सब्जेक्ट है, ये, ये जो पार्ट है, मतलब हेल्प से पहले का जो पार्ट है ये पूरा क्या है? ये पूरा क्या है? ये आपका पूरा सब्जेक्ट है। तो यहां पर क्या लिखा है? यहां पर ग्रांट लिखा है। ग्रांट का मतलब देना, ठीक है। तो यहां पर एक एक्शन की बात कर रहे हैं कि जो देने की जो क्रिया है, देने का जो एक्शन है, देने का जो प्रोसेस है, एक एक्टिविटी की हम बात कर रहे हैं। तो एक्टिविटी को हम बताते हैं जेरेंड के फॉर्म में, एक्टिविटी को हम बताते हैं जेरेंड के फॉर्म में। तो ग्रांट के स्थान पर इसमें होगा ग्रांटिंग। आई होप ये समझ में आया होगा आपको। जैसे यदि मैं आपसे बोलता हूं कि wake up in the morning is a good exercise, wake up in the morning is a good exercise, तो यहां पर वेकअप क्या है? वेकअप को मैं एक सब्जेक्ट की तरह यूज कर रहा हूं, ठीक है। तो सब्जेक्ट जो होता है वो हमेशा जेरेंड फॉर्म में होता है या नाउन फॉर्म में होता है। जो सब्जेक्ट होता है वो नाउन होता है। आप कुल मिला के ये मान सकते हैं कि जो, जो सब्जेक्ट होता है वो नाउन होता है और जेरेंड जो होता है वो भी नाउन होता है। जेरेंड का मतलब है कि उसमें वर्ब भी है और नाउन भी है, दोनों ही चीजें हैं उसमें, ठीक है। तो इसलिए इसमें यहां पर ग्रांटिंग सही होगा, ग्रांटिंग कहना इसमें सही होगा। तो एक तो ये इसमें सही है, ग्रांटिंग Uh, granting forest dwellers legal rights to their traditional, uh, lands helps fight deforestation and climate change, but the vast majority of the world's forest remain under government control with limited access for community. बाकी सबको सही है, इसमें केवल फर्स्ट पार्ट ही आपका गलत है और इसका आंसर होगा आपका first. Vast majority of the forest, यहाँ पर रिमेन लगा है तो रिमेन सही है, अंडर गवर्नमेंट कंट्रोल सही है, with limited access for community सही है। फर्स्ट पार्ट इसमें आपका सही होगा। इसमें ग्रांट हम नहीं बोलेंगे, ग्रांटिंग बोलेंगे, ग्रांटिंग, ठीक है। ये एक जेरेंड का कॉन्सेप्ट है। जेरेंड का कॉन्सेप्ट यदि आप अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो इस कोर्स में आपको पार्टिसिपल का एक वीडियो दिया गया है, नॉन फाइनाइट वर्ब में मिलेगा आपको वो, नॉन फाइनाइट वर्ब में जेरेंड का, अ, वीडियो आप देखिए और, अ, पार्टिसिपल का वीडियो देखिए, उससे ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर होंगे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 और क्वेश्चन 6 पढ़ते हैं। Are focus with forest. Are focus, focus हम लगाते हैं, फोकस के साथ हम लगाते हैं ऑन। फोकस किसी चीज पर होता है आपका, किसी चीज के साथ नहीं होता है, तो ये पार्ट आपका गलत हो गया। अब दूसरा पार्ट पढ़ लेते हैं, other natural habitat such as, ये सही है क्योंकि एग्जाम्पल दे रहे हैं हम यहाँ पर, एग्जाम्पल्स के लिए हम सच एज लगाते हैं, लाइक नहीं लगाते। लाइक का मतलब होता है similar to. Other water bodies, marine habitat and other, other के साथ बॉडीज आएगा, ठीक है। अदर जो होता है प्लूरल नाउन लेता है वो, तो एक ये गलत हो गया आपका, यानी थर्ड पार्ट आपका गलत हो गया, फर्स्ट पार्ट गलत हो गया, आंसर आ गया आपका first and third, first and third, ये आ गया आपका आंसर। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। इस तरीके से हम करते हैं, फोकस के साथ ऑन आएगा और अदर के साथ वाटर बॉडीज आएगा, ठीक है। क्वेश्चन 7 देखते हैं, if we allow climate change to go unchecked, यदि हम क्लाइमेट चेंज को अलाउ करते हैं कि वो अनचेक हो जाए, मतलब अनचेक जाए, यदि उसको चेक नहीं किया जाए, if we allow climate change to go uncheck, मतलब यदि हम क्लाइमेट चेंज को अलाउ करते हैं कि उसके ऊपर कोई, कोई चेकिंग ना हो, उसको हम चेक ना करें, ये इसका मतलब है इस सेंटेंस का, ठीक है। वी के साथ अलाउ लगा है, ये सही है, इसमें एस नहीं आएगा। Uh, this planet is gone to, gone to नहीं होगा यहाँ पर, एच के साथ गॉन टू नहीं आता है, एच के साथ आएगा गोइंग टू। सेकेंड पार्ट गलत हो गया आपका। डिफरेंट देन, डिफरेंट के बाद वैसे फ्रॉम आता है, लेकिन एक ही गलती होगी एक पार्ट में, डिफरेंट के बाद हम फ्रॉम लगाते हैं। It does today and the means a huge risk to the diversity of the plane. Plane गलत है, ये प्लेन वर्ड गलत है, ठीक है, पी एल ए आई एन होगा एक्चुअली प्लेन, प्लेन ये एरोप्लेन वाला प्लेन है। तो सेकेंड और थर्ड, सेकेंड और थर्ड पार्ट में इसमें गलती है, तो आंसर होगा इसका थर्ड, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
Kidneys have a large volume, kidney plural है तो हैव सही है, अ लार्ज वॉल्यूम सही है, वॉल्यूम से पहले लार्ज लगा है तो ये सही है। वॉल्यूम एक्चुअली नाउन है, लार्ज एडजेक्टिव है, ठीक है। नाउन प्लस एडजेक्टिव का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको हम काउंट करते हैं तो उससे पहले ए लगाते हैं, ये सही है। Large volume of what? Large volume of blood, blood flowing, blood that is flowing, इसका मतलब है ब्लड फ्लोइंग का मतलब है कि ब्लड दैट इज फ्लोइंग, तो blood flowing through them, through सही है, थ्रू हम लगाते हैं आ, आपका किसी मीडियम के लिए, तो किडनी को हम एक मीडियम की तरह यूज कर रहे हैं यहाँ पर जिसमें से ब्लड फ्लो करता है, तो ये सही है। देम यहाँ पर सही है क्योंकि किडनी यहाँ पर प्लूरल है। And if anything harms, anything singular है तो हार्म्स लगा हुआ है, ये सही है। The circulatory system, the kidneys will be the first, first से पहले द लगा, ये सही है। टू सेंस दोज, दोज के बाद हम नाउन लगाते हैं, तो नाउन क्या होगा? अफेक्ट नाउन होगा या इफेक्ट नाउन होगा? इफेक्ट नाउन होगा, ठीक है, तो इफेक्ट आएगा यहां पर। बाकी सब सही है इसमें, इसमें किडनीज हैज नहीं होगा, ठीक है, इफ एनीथिंग नहीं, ये नहीं होगा, वो सही है, बाकी सब सही है, इसमें केवल थर्ड पार्ट गलत है, ठीक है, आपका आंसर होगा फोर्थ। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। रिसर्चर्स कंक्लूड्स, रिसर्चर्स नाउन है, एस लगा है तो इसमें एस नहीं लगेगा, ये फर्स्ट पार्ट गलत हो गया आपका। Facility actually altered the surface of the contact lens, weakening the bonds in the plastic polymer, सही है, इसमें केवल फर्स्ट पार्ट गलत है। ये जो है इसको हम बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। प्रेजेंट पार्टिसिपल का मतलब होता है जब दो काम एक साथ होते हैं तो हम लगाते हैं ये। जैसे यहाँ पर एक ऑल्टर्ड, एक एक्शन ऑल्टर्ड हो रहा है और एक, एक, एक एक्शन वीकनिंग हो रहा है, तो ये दो एक्शन के लिए यहाँ पर हमने लगाया है, तो ये सही है। यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में केवल गलती है, फर्स्ट दिया है थर्ड में, आपका आंसर होगा थर्ड। चलिए आगे देखते हैं। From nursery admission to college entrance and job interview we are lead to नहीं होगा, वी आर लीड टू नहीं होगा, वी आर लेड टू होगा ये, क्योंकि इज एम आर के साथ थर्ड फॉर्म लगाते हैं पैसिव वॉइस में। We are led to believe, second part गलत हो गया आपका। This leads to, this leads to सही है, insecurity and fears which may, may के साथ एस नहीं आएगा इसमें, ये गलत हो गया आपका। सेकेंड पार्ट में गलती है एक तो आपकी, और थर्ड पार्ट में गलती है, सेकेंड और थर्ड इसका आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इस तरीके से इस वीडियो क्लास में मैंने 10 क्वेश्चन लिए हैं और इस वीडियो क्लास को आप 2 या 3 बार देखेंगे तो ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। और इसमें 4 क्वेश्चन जो है वो मेंस एग्जाम के हैं, bankpo मेंस एग्जाम के। bankpo मेंस एग्जाम से भी आपको डरने की जरूरत नहीं है, वो क्वेश्चंस भी आराम से किए जा सकते हैं और अच्छा स्कोर उनमें अचीव किया जा सकता है। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं इस वीडियो क्लास के बारे में तो यहाँ पर आप दे सकते हैं। इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.